इक ओनकार सतनाम करता पुरक निरभव निरवैर कालम उरत अजोनी सैभंगुर्परसान बेसमार अथा अगन्त अदोले जियों बुलाओ त्यूना निखदास बोले सनमान यो उपस्तित गुरू उपसाथ संग जीओ गुर्वानी विचार आप जी दे समक्ष पेश करां पेशतर गुर्मत मर्यादा अनसार फते कबूल करने वाहि गुरू जी का खालसा वाहि गुरू जी की फते धन गुरू गोबिन सिंग जी महराज दे जाब साब दिछ आए एक चंद तों गुर्वानी विचार तुछ बुद्धी अनसार आप जी दे सामने रखन दी एक निमानी जी कोशिश कर रहे हैं चंद है आमान है निधान है अनेक है फिर एक है धन गुरू गोबिन सिंग जी महराज दे बोल आमान है निधान है अनेक है फिर एक है निधान है तू गुणा दा खजाना है तू शक्ती दा निधान है तू सुहपन दा खजाना है लेकन अमान है तेनू मान नहीं है ना अपनी शक्ती दा ना अपने स्वपन दा ना अपने गुणा दा तेनू किसे वी गुण दा मान नहीं तेनू अपनी समरथा ते शक्ती दा कोई मान नहीं तेनू अपने स्वपन दा सुंदरता दा कोई मान नहीं प्राचीन उपनिश्ता दे रिशिया ने प्रमात्मा दे एतिन गुणमने ने सत्यम शिवम सुंदरम ओ सत्य है शिवम ओ प्रकाशमान है और ओ अति सुंदर है उसनों वैदिक रिशिया ने इज ब्यान कीता सत चित आनन वो सत है चित वो चेतन है वो अनन्द सरूप है उसनों धन गुरु नानिक देवजी महराज ने इज ब्यान कीता है सत सुहान सदामन चाओ तू सत है सुहान तू अती सुंदर है सदामन चाओ तू अनन्द सरूप है खिड़े आऊ है तेरे विच खेड़ा ही खेड़ा है तेरे विच हुलास ही हुलास है तेरे विच चाओ ही चाओ है तू कदी मुर्जान दा नहीं ऐसा जो शक्ती दा सोमा है ऐसा जो सौपन दा खजाना है ऐसा जो गुना दा मरकज है केंदर है धन गुरु गोबिन सिंग जी महराज केंदर आमान हैं, तेनु कोई मान नहीं है, किसे भी गुन दा, अपनी शक्ती दा, अपने स्वप्ण दा, आमान हैं, निधान हैं, अगली गल, अनेक हैं, फिर एक हैं, तू एक होंदा हो या अनेक है और तू अनेक होंदा हो या एक है ये ते पहली जापेगी जो एक है वो एक ही हो सकदा है अनेक किस तरह होगा और जो अनेक है वो अनेक हो सकदा है एक किस तरह होगा धनगुरु गोविन सिंग जी महराजी कहें दिने अनेक हैं फिर एक हैं तू अनेक होंदा होया एक हैं तू एक होंदा होया अनेक हैं धनगुरु गुरन साब जी महराज दा पहला अक्षर एक धनगुरु गुरन साब जी महराज दी बानी एक तो अरम बोंदिये गुरुनानिक दे कंठतों जो पहला उद्घोश होया गुरुनानिक दे कंठतों जिड़ा पहला ब्रह्म नाद प्रगट होया एक गनत दिछते एक हिंसा है एक नहीं गुरुनानिक दे कंठतों ये ब्रह्म वाग होके प्रगट होया है गुर्णानिक दे कंठतों इप पहला उद घोश है प्रमात्मा दे संबंदेच एक उस एक दा सुरूप की है उस एक दा सुवाव की है उस दी हस्ती की है उस दी समरथा की है सारी गुरुगन साब जी महराई दी बानिच पिर उस एक दी व्याक है और फिर फैसला गुर्बानी दा पता है कि एक वस्त बूझें ताहों में पाक बिन बूझे तू सदा नापाक अगर उस एक नू समझ जाए ते तू पवित्तर है अगर तू उस एक नाल जुड़ जाए ते पवित्तर है नहीं ते सदाई नापाक गंदगी दी धेर गलाजत नाल भरेया है मेला माराथ शुदता मंदे ही नहीं एक नू समझे बिना कोई शुद नहीं एक नाल जुड़ बिना कोई पवित्तर नहीं कोई बहुत वड़ा दानी है एक दी समझ नहीं एक नाल जुड़ जुड़ नहीं कि खुद भी अपवित्तर एदे दान देच भी अपवित्तरता होवेगी एदे दान देच भी हंकार दी बू होवेगी कोई बहुत वड़ी सेवा कर रहे है एक दी समझ नहीं एक नाल जुड़ नहीं इस सेवा देच भी हंकार ने जनम लेना निरंकार नहीं कोई जप कर रहे है गुरदवारे आ रहे है और तरह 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 दी सेवा दिश जुटे होया है ना इक दी समझ ना इक नल जुड़े है तो मैं रिश करा है इना सारे धार्मक करमा देचाँ हंकारी प्रगट होवेगा निरंकार नहीं और जिस जिस करम तो हंकार प्रगट होवे उस करम नो निर्मल नहीं आखे आजासे को तो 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 मलीन है उतो मेल है जो खुद मेला है उदादान भी मेला जो खुद मेला है उदी सेवा भी मेली और जो खुद मेला है यकीन जानो उस दा गुरदवारे बैठना भी मेला है क्योंकि जितने चिर्टा खुद शुद नहीं होएगा इस दा कोई कर्म शुद नहीं है तो सवाले पैदा हुदा है किमे शुद होएगा एक किमे पाक होएगा एक इस तरह पवित्र होएगा तो फैसला धन गुरु गर्ण साब जी महराइज दी बानी दा एक वस्त बूझे हैं ताहों में पाक बिन बूझे तूं सदा ना भाग इकागरत बक्षनी इक नो समझें इक नल जुडें इक नो जाने हैं तो तूं पाक हैं पवित्र हैं शुद हैं जि एक नू तू समझेया ने, एक नू तू जानेया ने, एक नाल तू जुडेया ने, तो बिन बूझे तू सदा ना बाग मैं फिर अर्श कराम, धन गुरु गर्ण साब जी महराई दी बानी दा, पहला बोल, पहला अक्षर, पहला शब्द एक दुनिया दे वाहिद गरंथ, धन गुरु गर्ण साब जी महराज ने, जिना दे बोल अरम बोंदेने एक तू, बानी अरम बोंदे एक तू धन गुरु गोविन सिंग जी महराज फिरमान कर देने, अमान है, निधान है, अनेक है, फिर एक है तू अनेक होंदा होया, एक है, तू एक होंदा होया, अनेक है, तवज्जा, ध्यान, बक्षना इति पहली हो गई, ओ अनेक भी है, ओ इक भी है, ओ अनेक भी है दरसल संसार दे तलते ओ अनेक है और खुद ओ अपने आप दिछ निरंकार दे तलते एक है आकार दे तलते अनेक है निराकार दे तलते एक है ओ सरगुन दे तलते अनेक है ओ निर्गुन दे तलते एक है धनकुरु गंज साब जी महराज दी बानी दा फैसल है इबानी बिर्लो विचार सी जे को गुर्म खोए इनुँ पढ़न वाले सुनन वाले गान वाले बहुत आउन गे पर सद्गुर्दा फैसल है बानी बिर्लो विचार सी इक को विर्ला विचारेगा और विर्ला ही अपने सोच मंडल दिछ ले आवेगा जद सी कहने है फलाणा मनुख बदल गया है तो की बदल गया हाथ बदल गया है पैर बदल गया मुँ मत्था बदल गया कुछ भी नहीं बदल गया विचार बदल गया सोचनी बदल गयी है चित्वनी बदल गयी है विचार दे बदल देया मनुखदा संसार बदल जान्दै सोचनी दे बदल देया मनुखदा आचरन बदल जान्दै चिंतन दे बदल देया मनुखदा सब कुछ बदल जान्दै सारे दा सारा विवहार बदल जान्दै विचार दे बदल देया और किदरे बागिनती देच मनुखां दे विचार बदल जान इसे नूँ केनने युग बदल गया समा बदल गया युग बदल गया युग दी तबदीली मनुख दे विचारां दी तबदीली है और मनुख दे विचारां दी तबदीली युग दी तब्दिली है बोगनती देच मनुखी विचार बदल जान तो सारे दा सारा आचार बदल जान दा है युग बदल जान दा है और ये व्यक्ति गत रूब देच किसे एक मनुख दे विचार बदल गयने तो उस दी दुनिया बदल गई उस दा विवार बदल गया उस दा आचर बदल गया उसी तरज जिंदगी बदल गयी सब कुछ ते विचार है इस रूह-जमीन दे एकको एक कावम है सिख जो विचार नुमत्था टेक दी है विचार दे खजाने, विचार दे मरकज, विचार दे केंदर धन गुरु गुर्ण साब जी महराज नो मत्था टेक दिये इस वास्ते सिख अविचारी नहीं चाहिएदा सिख अग्यानी नहीं चाहिएदा ते गुरु ग्यान है ग्यान गुरु आतम उपदेसो नाम भे भूट लगा हो जिस दा गुरु ग्यान होवे तो ओ आप अग्यानी होवे जो विचार दे खजाने देगों मत्था टेक दा होवे ते खुद कोई विचार ना होवन तो शैदे मत्था टेकना भी पखंड हो जाएगा वाकई कहियां दा मत्था टेकना भी पखंड है सीस निवाहिये क्या थिये जा रिदे कुश उद्ध जाए कि तेरा मत्त टेक्णा की मैंने रख दा है जिस देगों तुझु छुक रहे हैं ना तेनू बोद ना तेरी शर्दा ना तेरा भरोसा इस इस निवाई ये क्या थी ये जा रिदे कुश उद्ध जाए हो सगरा है कि तेरेस दान देचवी पकांड होगे तेरेस मत्थ टेकन देचवी दुबाजरा काम होगे दरसल विचार बदले बेना मनुखदी तरजे जिंदगी नहीं बदल दी इत्थे सबतों वड़ी पे ठाकेड़ी रखनी एं गुरू देगों धन अरपन करना अन अरपन करना बस्तर अरपन करने सोना चांदी अरपन करना ए पूर्णे पाने ने जैसे पहले पहले मासुम बच्चे नो लिखना सिखाया जान दाए तो उस्ताद पहले पूर्णे पान दाए ये पूर्णे ने धान अर्पन करना अन अर्पन करना बस्तर अर्पन करने सोना अर्पन करना चांदी अर्पन करना इस सब कुछ इस वास्ते है ताके एक दिन मनुखनों अपने विचार अर्पन करन दी जा चाजाए अपना मन अर्पन करन दी जा चाजाए मनुखदा मन की है विचाराँ दी मूरती होर की है, यह भेट करन दी जा चा जाए. और जिस दिन यह अपने विचार भेट कर दा है, गुरु अपने विचार ही सुनु दे दें दा है. मनुख दे विचाराँ दिच लोब है गुरू दे विचाराँ दिच संतोख है मनुख दे विचाराँ दिच काम है गुरू दे विचाराँ दिच राम है मनुख दे विचाराँ दिच हंकार है गुरू दे विचाराँ दिच निरंकार है मनुख दे विचाराँ दिछ क्रोध है गुरु दे विचाराँ दिछ दया है मनुख दे विचार दिछ मोव है गुरु दे विचार दिछ प्रेम है ए क्रोध पेट करे ते दया मिले ए काम भेट करे ते राम मिले ए हंकार पेट करे ते निरंकार मिले निर्मान ता मिले विनेमर ता मिले तो मैर्श करा अपने मन नूप एट करना की अपने विचारान नूप एट करना ते हुण मैर्श करा मनुखते विचारान दिच है की कदी बहुर मुताला कर लेना जैसे किसे मनुखते प्रशन करिये तन की ये तो चार शबदां ची वियाख्या किती जा सकती ये तन हडियां है हडियां दो ते चड़े आया मास है मास देते चड़ी होई मिंज है और मिंज देते चली दी होई एक खलडी है इसकिन खलडी है इस खलडी दे थले मिंज है मिंज दे थले मास है मास दे थले हडियां आखरी ना चारांदा मजमूवाई तान्य और रहे कि पगत कबीर के इंदने बिस्टा अस्त रकट परेटे चाम वो इस उपर ले राख्यों गुमान है कि तेनू हडियांदा मान है तेनू मास दा मान है तो मिंजते हंकार कर रहे है तो इस खलडी ते अपनी हों में प्रगटा रहे है कदी बहुर मुताला करना तान दा हंकार की ये खलडी दा हंकार तो जैसे सी वक वक रंग दे कपड़े पाये ने प्रमातमा ने एक रंग दी खलडी किसे नो नहीं देती और खलडी ही कपड़ा है करमी ही आवे कपड़ा नदरी मुख दो आर कीते हुए करमा दे मतावे के स्रीर रूपी चोला सानो मिल दा है पर इस चोले दा रंग इस कपड़े दा रंग भी रब ने वक वक दे देता किसे नो गोरा किसे नो काला किसे नूं सामरा bonds, किसे नू लाल, किसे नू जर्दी माल, किसे नू गहवा रंग, एक रंग नहीं है तथु वेखी जगत उपाजा परमातमादी पसंद वी यह है, एक रंग नहीं अनिक रंग तेरे नारायणा, अनिका रंग बेश्तर रंग और सारे रंग चुंके उत्थों आये ने, इस वस्ते सारे रंगां दिछ नाराये ने, रंग सबे नाराये ने, जेते मन भावन, खैर मुक्तसर जो है मेर्जकरां, तन की है, तन हडियां है, हडियां दिते, चड़े होया मास, और मास दिते लिप्टी होई, मिंज, और मिंज देते चड़ी हो ये खलडी, ते जे हुन कोई प्रशन करे मन की है, तवज्जा, मन की ये, वास्त्वक मन की है, मन विचार है, मन सोचनी है, मन चित्वनी है, मन आहंग है, ये चार शक्तियां दा मजमूव है, जैसे तन चारां दा जोड है, हडिया, मास, मिंज, खलडे इस तरहम न वी चाराँदा मजमुव है विचार, सोचने, چित्वने ते आहं इसनों के दिनन मन, बुद, चित, आहं मन, बुद, चित, आहं इसनों शास्तरकार चतुष्टा अन्ता करणवी के दिनन चतुष्टा अन्त है करण चारांदा मजमुवा चारांदा जोड जद अंदर विचारांदा प्रवाज चल दा है मन जद मनुक सोच दा है कि किस विचार नू मैं अपनी जिन्दगी दा अंग बनाना है ति किस विचार नू तलांजली देनी है इस्तरा ज़द सोच दाय तो मन ही बुद बन गया बुद ज़द मनुक किसे नो याद कर दाय या याद दिच बैठाय चिंतन दिच बैठाय वो ही मन बन गया चित मन बुद चित एक चोती शक्ति ये आहंग इमेरे विचार ने इमें सोच रहे हैं यह मैं याद कर रहे हैं, यह आहंग भाव हर वाक्त चाया रहेंदा है, यह चाराँ दा मजमुवा है, सडा मन, मन, बुद्ध, चित, आहंग, यह मन है, मन दा बदलना की है, विचाराँ दा बदल जाना, सोचनी दा बदल जाना, याद दा बदल जाना, हंकार दा बदल जाना, तुसी आखोगे हंकार बदल जानदा है हाँ हाँ एक निर्मल हंकार भी होंदा है पहले मनुक तन दा मान करदा है धन दा मान करदा है जोबन दा मान करदा है प्रबता दा मान करदा है प्रवारते मान करदा है जात दे मान करदा है कुल दे मान करदा है लिकन जद हंकार बदल जानदा है तो ये रब ते मान करता है बाकी किसे ते मान नहीं करता है गुरू ते मान करता है तान मान दिबान साचा नानक की प्रबटे हे प्रबू हे सच्चे है तू मेरा मान है तू मेरा तान है मैंनू तेरे ते मान है तन ते मान है, धन ते मान है, जोबन ते मान है, प्रबता ते मान है, प्रवार ते मान है, कुल ते मान है, जात ते मान है, इते मेल है, अंकारी है, यही लोकां कोल है, कोई जोबन दा मान करदा है, कोई प्रबता दा मान करदा है, कोई धन दा मान करदा है, गुरुत एक वादर शैब जी महाराज दा बड़ा सुंदर फर्मान जो बन धन प्रबता के मद में एहनिस रहे दिवाना दिन रात पागल होया फिर दे दान दा मान जो बन दा मान प्रबता दा मान भगत्वी मेर्श करा निमाने नहीं हो दे मान तो रह तो नहीं हो दे और निमाने नहीं हो दे बड़ा बारी मान हों दा 해ips उना को किस थे उस प्रमात्मा देदे धनगुर वर्जन देव जी महराज़ी दे बोल मैं आप जी दे सामेने रखा पात्षा किने देने मान माँगों तान माँगों धन लख मी सुत दे ए प्रभू निमाने होके निजीमना निताने हो के नी जीमना कुदरती गल है निताना निमाना होंद है जो निताना है जे देकुल तान नहीं हो देकुल मान का दा और जो निताना है निमाना है उते मरन तो पहले मर गया उते कबर दे चला गया उते चल दी फिर दी लाश है और कुछ भी नहीं नितानी कौम निमानी होंदी है निताना मनुक निमाना होंदै निताना देश निमाना होंदै उमरनों तो पहले मर गया होंदै निताने ले जगत दिश कोई जगत नहीं कम जोर केने नुसली कोई था नहीं ति ज़त किसी तरह दिवी कोई ताकत नहीं ना धन दा जोर ना जोबन दा जोर ना कुल दा जोर ना जात दा जोर तो जोर किस दा? जोर हुन प्रभु दा तान मान दीबान साचा नानिक की प्रबटे ए प्रबु उन तू मेरा तान है इस वास्ते मैनू तेरे ते इमान है प्रमात्मा निर्मल है उस दा मानवी निर्मल है बाकी हंकार मेला है विचार जद बदल देने तो हुन मैर्श करा मनुख दे विचारां दिच है की मनुख दी सोचनी दिच की है अगर कह देए विचारां दे बदल देए संसार बदल देए सोचनी दे बदल देए जिन्दगी बदल देए चिंतन दे बदल देए यादां दे बदल दे आई सारी दुनिया बदल देए हंकार दे बदल देए आई सब कुछ बदल दाए तो सवाले पैदा हुदा है मनुखदे विचारां दिच कीए सोचनी दिच कीए यादां दिच कीए धार्मिक मनों चिंतक ऐसा कहा है देने के मनुख़दे विचारां देच मनुख़दी सोचणी देच और मनुख़दे चिंतन देच काम है लोब है अहंकार है और कीए कुछ भी नहीं है पड़ो अपने विचारानों अंदर किड़े पए विचार चल देने पड़ो अपनी सोचनी नो सोचनी देच की है और पड़ो अपनिया यादानों यादान देच की है धन गुरु नानिक देवजी महराजी कहें देने बढ़ियां बढ़ियां किताब मां पढ़ लेना है अपने मन नों नहीं पढ़ दा काया कागद मन परवाना सिर के लेख न पढ़े इयाना बड़े बड़े ग्रंथ पढ़ लेना है बढ़ियां बढ़ियां किताब मां पढ़ लेना है बहुत कुछ पढ़ लेना है पर मत्य दे लेक नहीं पढ़ सकदा सिर्दे लेक नहीं पढ़ दा तेरे सिर्देच की चल दे है तेरे दिमाग देच की चल दे है तेरे मन देच की चल दे है पढ़ और जिसनों अपना मन पढ़न दी जाचा जाए सादक और जो अपने मननों बदल देवे शुद कर लेवे सादू जो सादना देच लीन है मननों समझन दी कोशिश प्या करदा है धनगुर गनसाब जी महराज दी बानी ते थे तक कहें दी ए गुरु अर्जन देव जी महराज ब्रह्मा बिशन नारद मुन सेखा तिन भी तन में मन नहीं पेका भार्मक दुनियां दे अजीम देव थे बड़े दौर्शनिक सन बड़े स्याने सन बड़ियां शक्तियां दे मालक पर जिस धनगुर गनसाब जी महराज नू आप मत्था टेक रहे हो धनगुर अरजन देव जी महराज के निन ब्रह्मा बिशन नारद मुन सेखा तिन भी तन में मन नहीं पेका ओवी मन दियां गहराईयां नू समझ ना सके ते मन दे हत्थों ठगा गया ब्रह्मा ठगा गया किस्तरा ठगा गया अपनी बच्ची दा रूप वेख के अपना मन मेला कर बैठा पुराण कता हुआ जिस दा अनवाद कर देने भाई साब भाई गुर्दास जी चारें वेदव खान दा चतर मुखी होए खरा से आना लोकानू समझाएं दा वेख सुरस्ती रूप लुभाना अनहाना वर्म ओ जिडिपल ब्रमा करदा ऑघ व ही भुल विश्णू करदा ऑघ व ही भुल शंकर करदा ऑघ व इंदर करदा ऑघ वह भुल नारद करदाे कारन क्यों करदा है को मन दियाँ गहराईयान फो शंजन देच असमर्थर Bahn गये तो मननों समझना किदरे बच्चियां दी खेड़ना समय लेने लोग की कहिनना मननों सुध करके गुर्दवारे जाओ बिल्कुल घल्द कहिन देने ऐसा कहिना भी नहीं चाहिएदा मननों शुद करके गुर्दवारे जाओ इंजी कहना चाहिएदा है गुर्दवारे जाओ ताके मन शुदवे पहले किस्तरा कर लेने के के में कर लेने के जिनानों मन दी बिल्कुल समझ नहीं इंजी कहने नहीं मनननों इकागर करके पाठ करो बिल्कुल गल्द कहें देने और यो कहे रहें जिनानों मन दी समझ नहीं इंज कहना चाहिदा है पाठ करो ताके मन इकागर होगे मन दी इकागर ताते फल है जिड़े कहें देने मननों इकागर करके कीरतन करो मननों इकागर करके कीरतन सुनो बिल्कुल गल्द केंदेने और मैं फिर आर्ष कराऊं ओही कह रहें जिनानों मन दी बिल्कुल समझ नहीं कोई बोध नहीं ओही कह रहें नहीं मननों इकागर करके कीरतन सुनों नहीं इंज कहना चाहिए कीरतन सुनों ताके मन इकागर होए पाठ करो ताके मन इकागरो वे गुर्दवारे जाओ ताके मन शुद्धो वे मन शुद्ध करके गुर्दवारे जाओ बचियां दी खेल और गल सपष्ट होगी मन दी समझने मन दा कोई पता नहीं आम साधारन मनुखांदा ते कैना की भन गुर्वर्जन देव जी महराज फर्मान कर देने ब्रह्मा बिशन नारद मुनि सेखा तिन भी तन में मन नहीं पेखा आम बंदे मन दे हत्तों ठगाए जाँ देने ब्रह्मा भी ठगा गया किसे होर ने नहीं ठगया मन नहीं ठग लेया बिशनो नो मन नी ठग लेया शिव जी नो मन नी ठग लेया इंदर नो जो आम साधारन मुनक भुल कर देने इंदर भी कर बैठ है और हैरानगी ही कि गोतम रिशीदी नार अहल है अपने विचार अपने जज़बात नो काबू ना पांदा वया एक संद दी पतनी नो ब्रश्ट कर दा है इंदर गुरुगर्ण साब जी महराज दा फैसला गुरुगर्ण साब जी सित्यास नो सड़े सामने रख देने गोतम नार अहलेया तिस देख इंदर लुबाया सैस सरीर चहिन भग उए तामन पच्छोताया तो मैं रख करा मनुखदे विचारां दिच कीए मनुखदी सोचनी दिच कीए मनुखदे चिंतन दिच यादां दिच कीए मनुखदे विचारां दिच काम है मनुखदे विचारां दिच लोब है मनुखदे विचारां दिच आहंकार है मैं दुआ दाना नहीं लेया क्रोध ते मो पता है क्यों धार्मक दार्शनक कहीं देने ये जो तिन ने काम लोब अहंकार इना दी अपनी बुनियाद है क्रोध ते मो इना तिना दी च्छाया है क्रोध ते मो दी अपनी कोई बुनियाद नहीं है इस दी अपनी कोई होँद नहीं है ए उन्ना तिन्ना दी छाया है काम दी छाया है मो लोब दी छाया है मो हंकार दी छाया है मो हंकार दी छाया है क्रोध मोदी छाया है क्रोध काम दी छाया है क्रोध जिस्तों लोब दी पूर्ती हो जाए उस्ते मोव आजान दे, प्यारा लग दे, चंगा लग दे, जिड़ा रोक खड़ी कर दे वे उस्ते क्रोध आंदे, गुस्सा आंदे जिड़ा काम दी पूर्थी करदेवे उस्ते मोव आउंदे प्यारा लगदे चंगा लगदे जिड़ा रोक खड़ी करदेवे उस्ते क्रोध आउंदे और जिड़ा हंकार नू पठे पादेवे प्यारा लगदे चंगा लगदे जड़ा कहदेवे थोड़े जैसा कोई दानी नहीं थोड़े जैसा कोई ग्यानी नहीं तुसी ना हो ते सेवा हो नहीं सकदी तुसी ना हो ते गुर्दवारे चल नहीं सकदे कुछ ते हंकारी ऐसे हुदेने वो आप ही अपने मुँच और सब कुछ परगड़ कर देने के देने गैनी जी असी ना होगय ते जलूस के में निकलेगा असी ना होगय ते सकूल दे दरवाजे बंदो जाना असी ना ही हो तो गुर्दवार एदा कम चली नहीं सकता मेरा कोई जवाब होंदा है तुम मर के वेग सब कुछ होंदा रहेगा ये ते केती गई देखवाजे वजाए वही एक रैसी जो साचा खुदा है कल तुम एखेंगा जो मैं ना हुआते सूरज के में चड़ेगा मैं ना हुआते द्रियामा दे वेग किस्तरा चलनगे मैं ना हुआते हमामा किस्तरा चलनगी या पर इसनु कौन दसे तुम नहीं भी होंएगा तो सब कुछ होंदा रहेगा आमें तेरा हंकार फिजूल हंकार भोका हंकार तो जिड़ा हंकार नू पठे पादे वे उस्ते मौ आम दे चंगा लगदे प्यारा लगदे और जिड़ा रोक खड़ी करदे वे उस्ते क्रोध आम दे जिड़ा लोब दी पूर्ती करदेवे प्यारा लगदाए चंगा लगदाए और जिड़ा रोक खड़ी करदेवे उसते क्रोध आमदाए इस वासते स्याने धार्मक चिंतक ऐसा केंदने क्रोध ते मोध अपना कोई वजूद नहीं है अपनी कोई बुनियाद नहीं है अपनी कोई होध नहीं है यह उन्हा तिन्नादी अच्छा है भाहत कठन है बहुती कठन है मस्जिदा ने मंदर ने गुर्दवारे ने साधना दा थोड़ा थोड़ा अंतरे मनजल इकोई है ठिकाना इकोई सड़े हिंदू वीर जान देने मंदरां दिच दर्शन करन लई किसे देव ते अवतार दी मूरती दे सारी साधना अक्षां दे खड़िये वेखन दे खड़िये दर्शन करने ने वेखना है अक्षां दे सामने जो कुछ होएगा अक्षां वेखने नगी है सारी साधना दर्शना दिखड़िये आज एक मंदर दी कोठडी देच भगवान नो वेखिये फिर बार वेखिये फिर सारा संसार भगवान दा रूप दिकाई देवे साधना वेखना दर्शन करने ने सड़े मुसल्मान भिराजान देने मस्जिद देच पड़न ले निमाज सारी साधना पड़न दे खड़िये कुरान दी तलावद करने ये निमाज पड़ने पड़न दे खड़िये वेखरना लो थोड़ा जिया पढ़ना देवास्तर एकागरता चाहि배 दोड़ी जिया सिख जान देने गुर्धवारे शुनन ले गुरु का शब्द, सारी साधना कनना ते खड़िये, सुनन ते खड़िये विखण नालों पढ़ना उखा है और पढ़न नालों सुनना उखा है कठन है इस चक्रिचना पहना कैसे इतने सारे बैठे यां, सारे सुन रहे यां कट는지 ने दो चारान नो जैदा कोई नookie सुन रहे हैं सब अपनी विचारान सुन रहे हैं सब अपनी सोचनी न सुन रहे हैं सब अपनी यादा चमऊ अंदर जो फुरने चल लिए सब उना नल जुड़े हैं कठन हैं अगर कोई सुने हैं तो साहिब के दिन नानिक भगतां सदा विगास सुनिये दुख पाप का नास सुन दियाँ दुख नास हो जाने सुन दियाँ गुरू का शबद अंदर प्रवेश करेगा सुन दियाँ गुरू दी विचार अंदर प्रवेश करेगी अंदरों हंकार निकलेगा अंदरों दुख निकलदगे, अंदरो संताप निकलदगे, सुननाही स simplicity और सुन ओही सकेगा, जिस दा पूरा ध्यान ही का गरवे इदर भटगदा पे, इदर भटगदा पे, उदर वेकरे है उदर वेकरे है, तो सपष्ट है एदा ध्यान भी भटगरे है इनकी सुननना है सुनले ध्यान दी पूरी कागरता चाहिए दिये एक मनख उची उची बोल रहे होंदा है दूसरा सुन रहे होंदा है ते सुनन वाला अचन चेत कह देंदा मित्रा एगल फिर आख मैं नहीं सुनी तो क्यों नहीं सुनी जद बोलन वाला इतनी उची उची बोल रहे है तो कहिंदा मेरा त्यान केसे होर पासे चला गया बिना ध्यान दी कागरता तो सुनना कठन है और बिना सुनया गुरु दे शबद दा अंदर प्रवेश होना कठन है और शबद दे अंदर दे प्रवेश होय बिना दुखांदा बार निकलना भी कठने दुख ताई बार निकलनगे संताप बार ताई निकलनगे जिस शबद अंदर प्रवेश करेगा नानिक भगता सदा विगास सुनिये दूख पाप कानास सुनके ही मनुक सिद बन जानदा है पीर बन जानदा है नाथ बन जानदा है गैनी बन जानदा है दानी बन जानदा है इतना पावन हो जानदा है कि अठाड तीरत भी उस तो सदके कीते जा सकते ने सुनिये 68 काहिशनान इतना पावन हो जानदा है उत इतना पवित्र हो जानदा है जिक इदरे सुने बोजन दी बुरकी मूदे राही अंदर प्रवेश कर दिये उपच के मिंज बन दिये, होन बन दिये, मास बन दिये, सरीर दी शक्ती बन दिये, तवानाई बन दिये, इंद्रियांदा बल बन दिये गुरूदा शबद कन्ना दे राही अंदर प्रवेश कर दा है एही समाधी बन दाए एही अनन्द बन दाए एही देवी गुण बन दाए एही परमशक्ती बन दाए एही रुहानी ताकित बन दाए पर शबते कन्ना दे रही अंदर प्रवेश करेगा और उदों प्रवेश करेगा जद कोई सुनेगा और सुनेगा ओही जिजदा त्यान पूरा इकागर ने ते कौन सुन दाए शोकिया लोकी अपने कारदेच भी एक हंड़ पाट रखा लें देने कारण गुरूदी गल गुरूदी विचार सड़े विचारान आल ताल मिलने खांदे सड़े विचारांच काम गुरू दे विचारांच राम सड़े विचारांच करोध गुरू दे विचारांच दया सड़े विचारांच हंकार गुरू दे विचारांच निरंकार निर्मानता, विनिमरता ताल मेल नहीं बैठता वाजे दी सुर एक पासे जाये तबले दी सुर एक पासे जाये कनन ताल मेल नहीं बैठेया ताल मेल नहीं बैठेया ताल तबला सुर ताल दोहांदा मेल ते बैठना चाहिए सुर किसे पासे जा रही है ताल किसे पासे जा रही है गुरू दे विचार कुछ होर सड़े विचार कुछ होर ताल मेल नहीं बैढ़ दे और किन ने जिते ताल मेल बैढ़ जाए रस बनदा भी होते ही है वरना रस नहीं बनदा और किसे दिन कीरतन सुन देया किसे नू रस आ गया है ताल मेल बैढ़ गया हब ते मैं देखे हैं की तंदा रास्ते किसे नू वरलेना इस आंदा नेस लोग सरां आवाजां देस अगले दी रंग रूपे या व्यर्थ दिया साखियां ची फसके रह जान देने यह ना दा इतिहास नालवी कोई मतलब ने सचाई नालवी कोई मतलब ने मैं ते इते तक देखे इतने नेवी लोकां दी सरोत इकिस्तरा गुरू न सुननगे इकिस्तरा गुर्माणी न सुननगे इबाणी बिरलो विचार सी जेक को गुरमक हो है साच दी विचार फोकिया साखिया नहीं और जेडी साखी गुरु गुरन शाब दी विचार धारा ति पूरी नहीं उतर दी उस दी सचाई है कि थे खेर, मुक्तसर जो मैं अरश करा गुरुगरन साब जी महराज दे विचारां दिछ निरंकार है दैवी गुण ने इश्वरी गुण ने इस सुन के यंदर प्रवेश कर देने शबद अंदर प्रवेश करेगा समाधी बनेगा दैवी गुण बनेगा और समझा जाएगी उस परी पूरन प्रमातमादी अकाल पुरुखदी किस अकाल पुरुखदी ही? जिदे बारे धन गुर गोविन सिंग जी महराज केंदे ने अनेक हैं फिर एक हैं जो एक होंदा ओया अनेक है ते अनेक होंदा ओया एक है इति पहली हो गई ओ अनेक भी है ओ इक भी है ओ इक भी है ओ अनेक भी है ओ आकार रहत है ओ आकार वाला भी है ओ सरगुण है ओ निरगुण है निरगुण आप सरगुण भी हो ही कलाधार जिन सगलीम हो ही ओ निरगुण रूब देच एक है वो सरगुन रूब देच अनेक है वो एक तो अनेक है और अनेक तो एक है कदी जगत देच बगवर मुतालग करके देखना सब कुछ अनेक है एक कुछ भी नहीं है मनुख अगर बारों कुछ एकता लेना चाहे ते हो नहीं सकती आप इतने सारे बैठे हो सब वक वक हो मेरे करते एक खेल रचाया कोई न किसी ही जेहा उपाया एक जैसा दूसरा नहीं है लखा मनुखी बच्चे रोज जनम ले रहने नमा रूप लेके आम दे नमी आवाज नमी चाल और घजब दी गल नमी ही उंगलियां दी चाप आप इतने सारे बैठे हो हर एक दे फिंगर प्रेंट अलग अलग ने है हर एक दे अंगूठे दी चाप अलग अलग एक दा अंगूठा दूजे नल मेल नहीं खांदा इस वक्त जमीन दते कोई पंच अरब दे करीब मनुख ने इस दा मतलब पंच अरब अंगूठे अलग अलग ने और जितने मनुख हो गुजरे ने सबदे अलग अलग जितने नवे आरे ने सबदे अलग अलग आवाज अलग चाल ढाल अगर रंग रूप अलग एक जैसा दूसरा नहीं है मनुख दी गल चड़ो एक पहाड जैसा दूसरा पहाड नहीं है एक नदी जैसी दूसरी नदी नहीं है एक द्रखत जैसा दूसरा द्रखत नहीं है द्रखत दी गल चड़ो एक पत्ते जैसा दूसरा पत्ता नहीं है एक फुल जैसा दूसरा फुल नहीं है एक द्रखत नो जे एक हजार फल लगेने दस हजार फल लगेने एक फल जैसा दूसरा फल नहीं है इस चकरिचना पेना कि एक हजार अंब एक द्रखत नो लगेने सारे एको द्रखत दे फल ने तो एक जैसे निकता ही ने रंग देच, रूप देच, आकार देच, वजन देच, स्वाद देच, लाजमी फर्क होएगा एगल वकरी है कि ओ फर्क साड़ी पकड़ देच आवे, पावे ना आवे ओ फर्क साड़ी तोल देच आवे, पावे ना आवे, पर फर्क है एक जैसा दूसरा प्रमात्मा बनान दाई नहीं पुन रुक्त नहीं करदा और रिपीट नहीं करदा कहीं दिन प्रमात्मा दीच रिपीटेशन नहीं है वो कुछ भी रिपीट नहीं करदा और जिस दिन एक जैसा और दूसरा बनान लग पया तो समिल लेना रबवी मुख गया खतम हो गया ऐसा नहीं होगेगा एक सूरज जैसा दूसरा सूरज नहीं है एक चंद्रमा जैसा दूसरा चंद्रमा नहीं है और एक सूरज नहीं है धन गुरू अर्जन देव जी महराजी कहने नहीं कई कोट ससियर सूर निखत्र कई करोणा सूरज नहीं है कई करोणा चंद्रमाने को एक है और अज विग्यान ने इस दी तस्देख कर देती है कि गालबन पंजा अर्ब सूरज सडी पकड़ देश सडी समझ देश आगये नहीं इतने इस तों अगावी पसारा हो सकता है जिस तरह सडी उमर है सूरजान देवी उमर है कुछ सूरज बचपन दे दाउर देश नहीं कुछ जवान हो चुके ने, कुछ बुड़े ने, कुछ खतम होन वाले ने, मिटन वाले ने, धन्गुर वर्जंदेव जी महाराज के इंद ने, घटंत दीपंग, घटंत रूपंग, घटंत रवससने खत्र गगनंग, सूरज घट रहे है, एक दिन मिट जाएगा, चंद्रमा ते भी लागों ने, और विग्यान ऐसा कह रहे है कि एक सूरज, एक सूरज जिस दे थल्ले सी जी रहे हैं, अपनी जवानी हंडा चुके है, बुड़ा हो गया है, चालिस लख टन वजन एक सैकिंड दे चिस्दा घट रहे है, घटंत दीपंग, घटंत रूपंग, घटंत अब ससने खत्र गगनंग, गुरु अरजन देव जी माराज, एक घट रहे है, एक दिन मिट जाएगा, इस दे मिटन वी महा पर ले कहें देने है, एक ब्रहमन दी पर ले, एक ब्रहमन दा खात्मा, बुड़े सूरज दे थले ऐसी जी रहे है, भामे अर्मा खर्मा इदी साल उमर है, लेकिन उमर है, हर चीज वद दिये, घट दिये, मिट दिये, एक सूरज जैसा दूसरा सूरज नहीं है, एक चंद्रमा जैसा दूसरा चंद्रमा नहीं है, एक मनुख जैसा दूसरा मनुख नहीं है, एक द्रख्ट जैसा दूसरा द्रख्ट नहीं है, एक नदी जैस प्रमात्मा भी मुख गया है धन गुरु अरजन देव जी महराजी के दिन साहिब मेरा नीत नमा सदा सदा दातार उते नित नमा है उस तो जो कुछ भी आंदा है नित नमा ही आंदा है बहुत लंबे चोड़े पसारे नो ना लेए लखा मनुखी बच्चें रोज जनम ले रहें नमी आवाज लेके नमा रूप लेके नमे नैन नक्ष लेके नमी अंगूठे दी चाप लेके नमी उंगलियां दी चाप लेके पर बच्चा अलग है एक जैसा दूसरा नहीं है मेरे करते एक खेल रचाया कोई न किस ही जहा उपाया सब कुछ अनेक है वक वक है पर इस सारी अनेकता दिछ रमे आओया एक है एक है अमान है निधान है अनेक है फिर एक है तू अनेक होंदा होया एक है और तू एक होंदा होया अनेक है ऐसा क्यों कीता है प्रमात्माने वो एक तो अनेक क्यों हुआ है धनगुर गोबिन सिंग जी महाराज दा इस संबंदी जवाब कल गी दरपात शादा महाराज कहिने ने एक मूरत अनेक दरसन कीन रूप अनेक खेल खेल अखेल खेलन अंत को फिर एक अनेक ता उस एक दा खेल है तमाश है खेल या ते बच्चे खेड़ देने खेल या प्रमात्मा खेड़ देने बाकी खेल नहीं नहीं जिस दिछ जित होवे जिस दिछ हार होवे वो खेल नहीं है वो जंग है जिस दिछ नफा होवे जिस दिछ नुकसान तेडल नहीं है मनुक्छी जगद दे सब तों वडियां खेलां मेरी दृष्टिच उवी एक जंग है उवी एक धंदा है खेल नहीं है जिस मिल्यवगे खिलाड़ी हार जान देणे कशन अनुक्ति फलाणा मिल्यवग हार गए फलाना मुलक जित गया है यह जंग है यह कि खेल है और जिस मुलक दे खिलाडी हार जान देने सोगवार हो के आउंदेने रोंदे हो यह आउंदेने और जिस मुलक दे खिलाडी जित जान नचदे हो यह आउंदेने मुलक दिच उन्हां दा स्वागों दा है उन्हां नो इनाम मिल देने जैसे किसे मुलक नो जित के आएने और वा कई नाम भी लिया जान दा है फलाना मुलक हार गया फलाना जित गया तो एक खेल है के जंग है एक खेल है के दंदा है एक खेल नहीं है इसनों मेरी आत्मा ने कताई खेल नहीं मनेया कताई खेल नहीं है जिस दिच जित है जिस दिच हार है जिस दिच हार दी घिरना होवे जिस दिच हार दी बेश्ती होवे ते जिस दिच जित दा तकब्र होवे उन्हों खेला खन दी की लोड़े वो खेल नहीं है वो जंग है जे दिछ नुकसान दा दुख होए जे दिछ नफेदी खुशी होए उन्हों खेल आखन दी लोड की है ये ते धन्दा है खेल बच्चे खेड़ देने खेल प्रमात्मा खेड़ दे द्रियादे कंडे ते सागर दे थटते बच्चे खेल पए खेड़ देने रेत दे महल खड़े कर रहे ने बड़ी महनत नाल बड़ी लगन नाल बड़ी इकागरता देनाल तो क्या इनना बच्चेया ने इनना महला दे चरेना है जो इतनी महनत नाल पए बना देने इतनी इकागरता नाल बना रहे ने नहीं खेल है पर बड़ी लगन नाल बड़ी मेनत नाल ये महल खड़े कर रहे ने महल बन गए ने इदनों सूरज जो बन वाला है शाम हो गई है घर दी याद आई है हस्दियां हस्दियां रेत दे मैल खड़े की ते सन प्रिश्टी जी सब कुछ खेल, जमना एक खेल, मरना एक खेल, नफ़ा एक खेल, नुकसान एक खेल, जवानी एक खेल, बुडेपा एक खेल, क्योंकि जवानी बुडेपेच बदल जान दिये, जनम मरन दिच बदल जान दिये, नफ़े, नुकसान दिच बदल जान दिये, का तखियर लेकर जिसे हस्ता हुआ पाऊगे तो नानिक एक है जैसे खेल नू संखोच दा है एक तो जद खेल खेलन लगदा है अनेक एक मूरत अनेक दर्सन कीन रूप अनेक खेल खेल अखेल खेलन अंत को फिर एक इस अनेक तादिछ जिड़ा एक नू वेख लवे एक नू समझ लवे ओ पवित्तर है उसनों किसे नाल घिरना नहीं होएगी किसे मुलक नाल, किसे जात नाल किसे व्यक्ती नाल, किसे कौम नाल किसे धार्मक मंदर नाल मस्ज़न नू वेख के वी उस देंदर जरनाट वड़ जाएगी मंदर नू वेख के वी उस देंदर खुशियां जागन गिया खेल है वास्तवक ओ एक है सूरज एक है किरना अनेक ने सागर एक है लहरा अनेक है जिस उन्हों लहरा नाल नफरत है उन्हों सागर नाल भी नफरत है जिन्हों किरना नाल नफरत है उन्हों सूरज नाल भी नफरत है जिन्हों अनेकता नाल नफरत है उन्हों एक नालवी केरना है उन्हों एक दी कोई समझ नहीं उसने एक दा कोई बहुद नहीं ते गुरुगर्ण साब जी महराइदी बानी दा फैसला एक वस्त बूजें ताहों में पाक बिन बूजे तूं सदा ना पाक जे एक नू समझ जाएं तो पावन है पवित्र है ते जी नहीं समझेया तो अपवित्र तादी ठेरी भट्टा ने इस संबंदेच एक सवया उचारन की तेक है कि मैं समाप्ती करा एक आगरता बक्ष ने और धन गुरु अमरदास जी महराइदी उपमादेच भट फर्मान कर देने ए गुरु अमरदास ते पड़ेओ एक मन धरेओ एक कर एक पचाणेयों ए गुरु अमरदास तुसी जीवन भर पड़ेया ते एक नूँ पड़ेया दो तेन चार पज नहीं एक सिर्फ एक नूँ पड़ेया ही नहीं मन देच भी एकनु वसाय है धन गुरु नानिक देव जी महराज भी कहने ने दुबदा ना पढ़ों मैं एक तो बिना दूजा नहीं पढ़ननों त्यार दूजी तीजी गल में सुनननों त्यार नहीं पढ़ननों त्यार नहीं दुबदा ना पढ़ों हार बिन आवर न पूजों मडी मसान न जाई तृष्णा राचन पर घर जावा तृष्णा नाम बुजाई मैंने दुबदा पड़ता भाट कहिं देने हे गुरु अमरदास तैं पड़ेओ एक तुसी जीवन भर पड़ेया एक नो सिर्फ पड़ेयाई नहीं मन देच वसाया एक नो तैं पड़ेयो एक मन दा रेयो एक कर एक पछाणेयो नैन बैन मोह एक एक दोए ठाए न जाणेयो थोड़ी अक्खाँच भी एक है जित्ते तक वेक देओ एक नो थोड़ी जबान ते भी एक है जिनने बोल बोल देओ उना चु एक प्रगटों दा अनेक ता नहीं दोबदा नहीं थोड़ी जबान ते भी एक थोड़ी अक्खाँदे छवी एक आखर धार्मक मनुक दी पैचान किस्तरा करोगे उसदे विभार तों उसदे बोलन तो उसदे वेखन तो उदी तरजे जिन्दगी तो और किस्तरा होसगदा गुर्दवारे आनवाला वी अधार्मक होवे होसगदा मंदर देच रोज पूजा पाठ करन वाले दावी कोई भगवान नल संबंध ना होवे विभार तो पता चलेगा उदे आचरन तो पता चलेगा के इदे जीवन देच निरंकार प्रगट होया है के नहीं भट कहिंदे ने हे गुरु अमर्दास थोड़ी रसना ते एक थोड़ी नेतना देच एक नैन बैन मोह एक एक दोए ठाए न जाने तुसे एक तो बिना दूजे नो नहीं जान दे थोड़ी एक की एक दिखाई देंदा सारिया किरना देच एक कोई सूरज दिखाई देंदा थोड़ी लहना देच एक कोई सागर दिखाई देंदा थोड़ी अनेकता देच एक दिखाई देंदा भट गुरु अमर्दास जी माराजदी उपमा कर दे हो या अगाँ चल के कहें ने सुपन एक पर तक एक एक कसमें लीने हो ए गुरु अमर्दास तुसी जागदे रेंदे हो एक देच लीन रेंदे हो पर ज़द तुसी सौँ जांदे हो तौन सुपने भी इक देई आउंदे तुसी सुपने यांदेच भी इक देच लीन रहें देओ थोड़ी जागरत अवस्ता एक नाल जुड़ी होई है थोड़ी स्वपन अवस्ता भी इक नाल जुड़ी होई है इस सारे हिंद से जमा करने पैनेंगे जोड़ करना पैगा 31 अर 5 सिद पैंटीस निखीनेंगे 31 इकत्ती पंच छत्ती ते पैंती 71 ए गुरु अमरदास ए अवस्ता थोड़ी 71 वरे दी उमरदेच बनी 71 साल दी अवस्ता देच ऐसा जीवन आपनों नसीब होया 31 अर 5 सिद पैंतीस निखीनेंगे इक को जे लाख लखो अलक है इक इक कर वरनेंगे गुरु अमरदास कव भल भन तूँ इक लोडें इक मनेंगे कवी भल पट कहीं देने हे गुरु अमरदास मैं सच कह रहे हैं तो अनू इक दी लोड है तुसी इक नू मन देओ इक नू वेख देओ इक नू बोल देओ इक नू पढ़ देओ और इक नू मन देच वसाय है थोड़ी जागरत अवस्ता देचिक थोड़ी स्वपन अवस्ता देच वीक तुसी इस गल नू समझ ले है कि एक वस्त बूझे हैं तहों में पाक बिन बूझे तु सदा ना पक एक नू कोई समझ जाए एक नल कोई जुड जाए ओही पवित्तर है बाकी कोई पवित्तर नहीं क्योंके उनू सारियां लहरां दे सागर दिखाई देगा उनू सारियां किरना दे सूरज दिखाई देवेगा उनू सारे मनुखां देच प्रभू दिखाई देवेगा उनू सारे पशू पक्षियां देच ईश्वर दिखाई देवेगा जो दी से सो तेरा रूप गुण निधान गोबिंद अनूप ए विशन सार तुम देख दे ए हर का रूप है हर रूप नदरी आया यह अवस्ता जिस दी बन जा है ओही पावन है ओही पवित्तर है धन गुरु गोबिन सिंग जी महराज के इंदने तु एक होंदा ओया अनेक हैं और अनेक होंदा ओया ए अनेकता तेरा खेल है अनेकता तेरा तमाशा है ते बस मैं एही तमाशा देखन ली आया मैं हो परम पुरक को दासा देखन आयो जगत तमाशा अजीब है तेरा तमाशा देख रहे हैं एक सूफी दा कहन है जो हस रहा है सो हस रहेगा जो रो रहा है सो रो रहेगा सकूने कल् से खुदा खुदा कर जो कुछ के होना है सो हो रहेगा उस दा तमाशा है इते हो रहेगा तु वेखन वाला बना धन गुर गोबिन सिंग जी महराज के इन ने इस तमाशे देच बड़ी पारी अनेकता है और ए अनेकता उस दा तमाशा है इसे अनेकता देच जिसनू एक दी सम तो पूजें तहों मैं पाक बिन बूजे तू सदा ना पाक गुरुगरण साफ जी महराज दा पहला अखर एक तो गुर्बाणी अरंबों दिये तो सारी गुर्बाणी एक एदा ग्यान करां दिये जो एक नल जुड़ गया बस ओही ब्रम गयाने ओही पागत ओही संद ओही फकीर ओही वली अल्ला ओही अवतार ओही महापुर्श और ओही पावन ओही पवित्र धन गुरुगन साब जी महाराज बक्षिश करन गुरुगोगन सिंग जी महाराज दे इस छंद दी विचार सर्वन कर देयां आपनू इक दी समझ पवे और सिर्फ समझी ना पवे सारी अनेकता दिच एक दिखाई देवे ताकि कथा सुनी होई दा लाब सडी चोडी दिच पैजाए साइब रहमत करन सुन के थानू अलंग मिले और सुना के मेन वे इक आगरता नसीब होए कोई गावे को सुने हर ना माचित लाए कहो कभीर संसा नहीं अन्त परम गत पाए सारे अन्द हार दिखता उरते धनवाद बड़े टिकाव नाल इक आगरता दे नाल आपने गुर्बाणी विचार नो जो है सरुन कीता कल फिर इसे समय दास आपजीद चर्ण परसेगा पहले दास दे नाल आयो ए साथी विचारां तकिरतन सरुन कराणगे उस तों बाद दास गुर्बाणी विचार आपजीद सामने जो है पेश करेगा साहिब रहमत करन इसे तरीके नल संजोग बनाई रखन भुल चुग दी शमा वाहिरो जी का खालसा वाहिरो जी की फत्थ